ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस रोइट एंड यूर वाचिंग रसल चैटर्स बना दिये गया, मैंने आपको पहले सी बता दिया था कि इसके होने के चांसे हैं और यही चीज हमने स्मैकड़न के एपिसोड में देखी रिसेंटली मतलब ही सबते और गाइस इसके बाद रोमन रेंस ने ट्वीट करके इसके बारे में अपना रियक्शन में दिया और उन्होंने कहा कि बिग डॉग होने का मतलब होता है कि आपको बिग फाइट के लिए रेडी होना चाहिए और यही चीज मैं लेकर जाओंगा क्राउन जूल में मैं क्राउन जूल में कैप्टन बनने के बाद अब पूरी तरह से रेडी हूँ और गाइस यहाँ पर उन्होंने मैंशन किया उस वाली वीडियो को जहाँ पर स्मैक्डाउन के बाद उनका बैक्सेज इंटर्वी होता और उन्होंने कहा कि कैसे उनके लिए जो नाइट थी हूँ काफ़ी जदा बीजी थी उनको दो बार मैच में रैसल करना पड़ा लेकिन यह चीज़े उनके लिए नॉर्मल है उनको इससे ज़ादा प्रॉब्लम नहीं होती तो देखकर यहाँ पर लग रहा है कि जुड़ी है स्मैकडाउन की व्योडशिप से जब रॉक आयते उससे में व्योडशिप आसमान चूरी थी उसके बाद जैसे से दिरे स्मैकडाउन के एपिसोड चले वहां पर व्योडशिप घटने लगी और इस अपति की अगर मैं बात करूँ सबसे पहले मैं आपको लास लास वीक की बताता हूं तो लास वीक व्योडशिप थी 2.877 मिलियन व्योडशिप लेकिन इस अपति की बात करें तो वह 15 परसन घट चुकी है और स्मैकडाउन को यहां पर व्योडशिप मिली है 2.442 तो मुझे ऐसा लग रहा था कि शाद फॉक्स पर जाने के बाद स्मैक आपको लगातार अची रेटिंग्स डॉक करनी पड़ेगे तब ही अच्छा बनता है और जब आपको इतने जादा पैसे मिलो तो फिर आपको कॉंटेंट भी अच्छा पूट करना पड़ेगा लेकिन इसमें डेबल अबली की मैं कुछ जादा गलती नहीं कहूंगा क्योंक कि उन्होंने सारी चीजे करी हैं मतलब ड्राफ में देख लो कैसे कैसे बड़े सूपर स्टार्स को स्मैकडाउन के उपर लाया जा रहा है तो फिर देखते हैं डेबल लबली इन चीजों में आगे किस तरीके से इंप्रूव कर दी है अगली स्टोरी के तरह बढ़ते हैं औ बादा बेटर लग रही है और एक तरीके से उन्होंने रॉक की डिसस्पेक करी और इसके बाद यहां पर रॉक ने मजाग दूड़ा है बहुत ही खतरनाक तरीके से लेसी इवेंस का उन्होंने सबसे बढ़े लिखा लुक ट्रेसी स्टेसी वटेवर मतलब यहां पर वह यह रिपलाइ करते हैं तो बाई उस सूबस्टार को भी अटेंशन मिलती है तो ऐसा लग रहा है कि लेजी इवन्स कभी यहां पर कुछ ऐसा ही मूव था लेगिन यह जो में थोड़ी सी वार देखने को मेंने ट्विटर के ऊपर फैंस निवाई इसे तो काफी ज्यादा सेथ रॉलिंस बताएंगे कि उन्होंने क्यों फार फैर फ्लाइफ अनाउस को जलाए तो इस तरह के से डबल लबली ने अगली रॉक एपिसोड के लिए काफी सारे बड़े सेग्मेंट्स को अनाउस कर दिया है तो आप लो कह सकते हो कि यह अगली रॉक होने वाली है कमाल क है हमारी नेक्शन फैनल स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं जो कि सबसे बिग स्टोरी है और वो यह कि रियाद में विंस मिक्मैन और अंडर्टेकर को स्पॉर्ट किया गया है और गाइस आपको पता है कि डबल लबली का अपकमिंग इवेंट आने वाला है क्राउन जूल में व हो सकता है वहां पर किसी काम के लिए कोई उनका विजट बगारा उसके बारे मुझे कुछ भी नहीं बता कोई भी यहां पर डीटेल्स नहीं है जस्ट यहां पर विंस हुक्मैन और अंडर्टेकर को रियाद में स्पॉर्ट किया गया है अब यहां पर इससे यह तो लग रह चीज है अगर हम बात करें अंडर्टेकर की अपीरियंस की एट क्राउं चुल और फिलाल यह जाहता बात है जो कि मैं आपको अंडर्टेकर के बारे में बता सकता हूं और इससे पहले कि आप लोग इस वीडियो को छोड़ो प्लीज लाइक की बना कहीं मज जाना कॉमेंट क